नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे एक ऐसे व्यक्तित्व के बारे में जिसने भारतीय मूल्यों और परंपरा को चट्टान के समान एक आदर्श प्रस्तुत किया। आज हम बात करेंगे देश के पहले राष्ट्रपति Dr. Rajendra Prasad के बारे में। Dr. Rajendra Prasad का जन्म 3 दिसंबर अठारह को Bihar के सारण जिले के Jiradei नामक गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम Mahadev Sahai और माता का नाम Kamleshwari Devi था। वो भारत के प्रथम राष्ट्रपति एवं महान स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी थे। वे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख नेताओं में से थे। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में प्रमुख भूमिका निभाई। Dr. Rajendra Prasad का भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। Dr. Rajendra Prasad भारत के पहले मंत्रिमंडल में कृषि मंत्री और खाद्य मंत्री का दायित्व भी निभाया है। आज उन्हें लोग सम्मान से Rajendra Babu कहकर पुकारते हैं। Rajendra Prasad की प्रारंभिक पढ़ाई Chapra के जिला स्कूल में हुई थी। उन्होंने 18 साल की उम्र में कोलकाता विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा प्रथम श्रेणी से पास किया था। इसके बाद विश्वविद्यालय की ओर से उन्हें तीस रुपये की स्कॉलरशिप मिलती थी। साल 1915 में Rajendra Babu ने कानून में मास्टर की डिग्री हासिल की। उनकी प्रतिभा ने गोपाल कृष्ण गोखले और Bihar विभूति अनुग्रह नारायण सिन्हा जैसे विद्वानों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। Rajendra Prasad पढ़ाई में बहुत अच्छे थे। उन्हें एक अच्छा छात्र माना जाता था। उनकी exam sheet को देखकर एक Examiner ने कहा था, The examinee is better than Examiner. भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में उनका पदार्पण वकील के रूप में अपने करियर के शुरुआत करते ही हो गया था। Rajendra Babu महात्मा गांधी की निष्ठा, समर्पण एवं साहस से बहुत प्रभावित हुए। 1921 में उन्होंने कोलकाता विश्वविद्यालय के सीनेटर का पद त्याग कर दिया। गांधी जी ने जब विदेशी संस्थानों का बहिष्कार की अपील की तो उन्होंने अपने पुत्र Mrityunjay Prasad, जो एक अत्यंत मेधावी छात्र थे, उन्हें कोलकाता विश्वविद्यालय से हटाकर Bihar Vidyapeeth में दाखिल करवाया था। Rajendra Prasad ने सर्चलाइट और देश जैसी पत्रिकाओं में देश के तत्कालीन मुद्दों को लेकर कई लेख लिखे थे। इतना ही नहीं, उन्होंने इन अखबारों के लिए धन भी जुटाए थे। 1914 में Bihar में आई बाढ़ में उन्होंने काफ़ी बढ़ चढ़कर सेवा कार्य किया था। Bihar में 1934 में आई भूकंप के समय Rajendra Babu कारावास में थे। जेल से दो साल की सजा के पश्चात वे भूकंप पीड़ितों के लिए धन जुटाने में तन मन से जुट गए थे और उन्होंने वायसराय से जुटाए धन से कहीं ज़्यादा धन जमा किया था। साल 1934 में वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मुंबई अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस के अध्यक्ष पद से त्याग पत्र देने पर कांग्रेस अध्यक्ष का पदभार उन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस में संभाला था। भारत के संविधान निर्माण में Rajendra Prasad का बहुत बड़ा योगदान रहा। संविधान लागू होने के बाद उन्होंने देश के पहले राष्ट्रपति का पदभार संभाला। राष्ट्रपति के तौर पर उन्होंने कभी भी अपने संवैधानिक अधिकारों में प्रधानमंत्री या कांग्रेस को दखलंदाजी का मौका नहीं दिया और हमेशा स्वतंत्र रूप से कार्य करते रहे।
हिंदू अधिनियम पारित करते समय भी उन्होंने कड़ा रुख अपनाया था। 12 वर्ष तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने के पश्चात उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में अपने अवकाश की घोषणा की। अवकाश ले लेने के बाद उन्होंने भारत सरकार द्वारा सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी कि भारत रत्न से नवाजा गया। अवकाश ग्रहण करते ही उनकी पत्नी राजवंशी देवी का निधन हो गया। मृत्यु के एक महीना पहले अपने पति को संबोधित पत्र में राजवंशी देवी ने लिखा था कि मुझे लगता है कि मेरा अंत निकट है, कुछ करने की शक्ति का अंत संपूर्ण अस्तित्व का अंत है। Dr. Rajendra Prasad ने अपने जीवन का आखिरी महीना पटना Sadaqat Ashram में बिताया था। 28 फरवरी उन्नीस को उनकी जीवन लीला समाप्त हो गई। Dr. Rajendra Prasad भले ही आज हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनके द्वारा किए गए कृत्य हमें सदा प्रेरणा देते रहेंगे और हम सदा उन पर गर्व करते रहेंगे। Bihar से जुड़े एक ऐसे और नए व्यक्तित्व के साथ हम अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।